दिली आशाकिरंट शेल्टर होम में बड़ी खबर वहाँ बच्चों को सरिफ आधा ही खाना दिया जाता था दिली सरकार ने मजिस्ट्रेट जंच किया देश दिया लेकिन 14 मौतों पर अब तक दिली के लगी बी आक्शन मोड में आ गए हैं इस दोरान LG ने साफ किया कि एक हफते के भीतर जिम्मेदारी तै की जाएगी और यहां के व्यवस्थापक के खिलाफ तुरंत कारवाई शुरू की जाए तो यह बड़ी ख़बर आप देख रहा हैं कल किस तरीके से पूरा मामला सामने आया था जिसके बाद आतिशी मालनी जो दिली सरकार में मंत्री है साफ तोर पर कहती है सबसे बड़ा सवाल कि इस शेल्टर होम को लेकर पहले भी सवाल खड़े हो चुके हैं लेकिन आखिर ऐसा अब तक क्यों नहीं हुआ कि कोई कारवाई नहीं की गई स्वाती मालिवाली खुद कह रही है कि वो भी इस पूरे शेल्टर होम में गई थी पहले भी पहले भी मौते हुई है लेकिन तब वो आमादमी पार्टी का हिस्सा थी शायद तब उन्हें कारवाई करना उतना सही नहीं लगा और आज वो संसद के भीतर कह रही है कि दिली स सरकार सवालों के घेरे में है